आज PrernaVimarsh2022 के फिल्म विमर्श एवं मास्टर क्लास में यहाँ जो छात्र उपस्थित थे उन्होंने आपसे बहुत कुछ सीखा, लेकिन आपको आज का ये कार्यक्रम कैसा लगा, आपको ये सत्र कैसा लगा?
मुझे तो भारत का उज्जवल भविष्य नज़र आ रहा है यहाँ पर, क्योंकि सिनेमा को आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते। ये जीवन की एक बहुत बड़ी आवश्यकता है और इसका बहुत बड़ा एक बहुत बड़ी भूमिका है। और अच्छा सिनेमा बनेगा, अच्छा समाज बनेगा, अच्छा समाज बनेगा, अच्छा राष्ट्र बनेगा। तो आज जो मैंने यहाँ पर युवाओं का महासागर देखा, उनके अंदर जो उत्कंठा देखी कि जिस तरह से वो अपनी प्रश्नों का समाधान चाहते थे, और जो कुछ भी हमें आता है, जो कुछ भी हमने अब तक सीखा है, हमने उनको बताने का प्रयास किया। हम उनसे, उनकी इस ऊर्जा से हम बहुत सीख रहे हैं, और जो हमारे पास है इन्हीं लोगों के लिए तो है, जो हमने अनुभव बटोरे हैं वो सब इनके लिए है। तो हम, हमें बहुत अच्छा लगा, इतने अनुशासित छात्र पहली बार देखने को मिले।
आज हमें प्रेरणा विमर्श में आप जैसे दिग्गज फिल्म जगत के फिल्मकार मधुकर पांडे जी, आप यहाँ आए और हमें आपका सानिध्य मिला। लेकिन कुछ प्रश्न मेरे मन में हैं, जैसे कि जो फिल्म, फिल्में बन रही हैं उसमें अगर भविष्य का_भारत बनाना है तो भारतीय दर्शन और भारतीयता को कब दर्शाया जाएगा?
हम आप करेंगे इस चीज़ को, ये हमारी जिम्मेदारी है कि जो यहाँ पर, अ, युवा ऊर्जा उपस्थित हुई है और अन्य जगहों पे भी है, ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम उनको सही मार्ग दिखाएं, सही रोशनी दिखाएं, उस पर वो फिल्म बनाएं। फिल्म सिर्फ नाच गाना, अश्लीलता, हिंसा का माध्यम नहीं है। पाथेर पांचाली, दो बीघा जमीन आज भी विश्व स्तर पर याद की जाती हैं। मैंने मदर इंडिया का उदाहरण दिया, उसमें तो सब कुछ है, लेकिन फिल्म आज भी उतने ही सम्मान की दृष्टि से देखी जाती है। आज लोगों को इस विषाक्त वातावरण से बचाने की ज़रूरत है। जिस तरह से हम एयर पोल्यूशन और वाटर पोल्यूशन से बचने के तमाम उपाय कर रहे हैं, तो ये जो इमोशनल पोल्यूशन है, इससे बचने का उपाय करना है। हमारी फिल्में भारतीय होनी चाहिए, किसी भी देश की कॉपी नहीं होनी चाहिए कि हमारी संस्कृति अलग है, दूसरों की संस्कृति अलग है। हमारी फिल्में हमारी संस्कृति का, आ, दर्पण होना चाहिए। और वैसे भी लोग कहते हैं कि फिल्में समाज का दर्पण है। समाज इतना बुरा नहीं है, समाज को बुरा सिनेमा ना बनाए, ये हमारी जिम्मेदारी है और हम नहीं बनने देंगे।
आज का ओटीटी बहुत कुछ परोस रहा है, आपने कहा हमारा अपना ओटीटी होगा, उससे आपकी क्या परिकल्पना है?
जो आज परोसा जा रहा है वो हम नहीं परोसेंगे। आपका प्रश्न था ना कि हमारी संस्कृति, हमारा दर्शन होना चाहिए, हमारे बीच की कहानियाँ होनी चाहिए। हम वो कहानियाँ देंगे। हम कम पैसा कमाएंगे, लेकिन हम जहर नहीं बेचेंगे।
हम ज़्यादा पैसा कमाने के लिए जहर घोल दें समाज में, युवाओं में, जिनके ऊपर पूरे भारत की जिम्मेदारी है, हम ऐसा कभी नहीं करेंगे। हमारा ओटीटी दो पैसे कम कमाएगा कमाएगा, लेकिन हम इतने छात्रों को, इतनी युवा प्रतिभाओं को हम उसमें अपना एक प्लेटफॉर्म देंगे। हमारी तरफ से ये भारतीय संस्कृति और भारतीय सिनेमा और भारतीय सिनेमा से संबद्ध वेब सीरीज़ और शॉर्ट फिल्म, इन सब के लिए एक प्लेटफॉर्म होगा। और हमारा हमारा एक कर्तव्य है कि हमको इसको लाना है। व्यावसायिक दृष्टिकोण इसलिए थोड़ा रहता है क्योंकि इसमें पैसे लगते हैं, लेकिन सिर्फ व्यावसायिक दृष्टिकोण नहीं है और बड़ी कड़ी उसमें परीक्षा होगी। हम कोई भी विषय, कोई भी सब्जेक्ट उठा के अपने प्लेटफॉर्म पे नहीं देंगे, नहीं तो आने वाली पीढ़ियाँ हमें हमें माफ़ नहीं करेंगी।